Hello and welcome to K D photography studio. आप सबका स्वागत है फिर से एक बार हमारे चैनल पर। तो आज हम बात करने वाले हैं metering modes के बारे में। मीटरिंग मोड क्या है और कौन-कौन सी परिस्थिति में हम कौन सी परिस्थिति में कौन सा मीटरिंग मोड हम यूज़ करेंगे, ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मेरी एक गुजारिश है कि अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस लाल बटन को प्रेस कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे Instagram पेज पर हमें फॉलो कर लीजिए।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
हर कैमरे में तीन या चार तरह के मीटरिंग मोड होते हैं और हर कैमरा उसे अलग अलग नाम से बुलाता है। जैसे कैनन में evaluated metering modes, centre weighted metering modes और स्पॉट मीटरिंग मोड। उसी तरह निकॉन में matrix metering mode, centre weighted और स्पॉट। उसी तरह और कैमरे में भी अलग अलग नाम से बुलाते हैं, लेकिन उन सब का मकसद सिर्फ एक ही है कि हमारे फोटोग्राफ्स को ठीक तरह से मीटर करके हमें एक अच्छा और वेल एक्सपोज फोटोग्राफ्स दे दे। metering modes के बारे में जानने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि इंसिडेंट लाइट और रिफ्लेक्टेड लाइट क्या होती है। कोई भी लाइट सब्जेक्ट के ऊपर पड़ती है और वहाँ से हिट होकर हमारे कैमरे में आती है और इस तरह से एक तस्वीर बनती है। तो सब्जेक्ट के ऊपर जो लाइट पड़ती है या फिर लाइट जहाँ से सब्जेक्ट के ऊपर आती है उस लाइट को हम इंसिडेंट लाइट कहेंगे और सब्जेक्ट को हिट करके हमारे कैमरे में जो लाइट आती है उस लाइट को हम रिफ्लेक्टेड लाइट कहेंगे। तो सबसे पहली प्रॉब्लम ये आती है कि हमारे कैमरे को ये नहीं मालूम कि जो रिफ्लेक्टेड लाइट आती है वो कौन से सब्जेक्ट को हिट करके आती है। वो फिर चाहे ब्लैक बैकग्राउंड हो, वाइट बैकग्राउंड हो, रेड, येलो, ब्लू या फिर ग्रीन। आजकल के जो डी एस एल आर्स है वो चाहे महंगे हो या फिर सस्ते हो, व्हाटएवर, कोई भी कैमरा, कोई भी ब्रांड का कैमरा, सस्ता या महंगा, उसके पीछे जो कंप्यूटर है, जो कंप्यूटर काम करता है, जो उसके अंदर का मैकेनिज्म काम करता है, वो हमेशा यही कोशिश करेगा कि पूरे पूरी तस्वीर आपकी जो पूरा फ्रेम है वो कम्प्लीटली एक्सपोज हो और पूरी फ्रेम को वो कंप्लीट तरह से एक्सपोज करके आपको रीडिंग देगा। अगर आपका जो लाइटिंग सिस्टम है वो ठीक ठाक है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हमारी पूरी फ़ोटो को एक्सपोज, पूरी अच्छी तरह से एक्सपोज करना उस कैमरे का मकसद रहता है। तो सभी फोटोग्राफर्स एज ए हम जैसे हम फोटोग्राफर्स ये नहीं चाहते हैं, क्योंकि कुछ तस्वीरें हम ऐसी लेना चाहते हैं जिसमें कोई मूड क्रिएट हो, जैसे कोई आधा फेस लाइट में रखना है और आधा फेस डार्क रखना है, तो हम ऐसी तस्वीरें लेना चाहे। जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि अगर कोई हमारे कैमरे के सामने वाइट कलर का बैकग्राउंड या फिर वाइट कलर ज़्यादा दिख रहा हो तो वहाँ पर वो कैमरा रीडिंग लेता है अठारह परसेंट ग्रे के हिसाब से और हमारी फ़ोटो को थोड़ा अंडर एक्सपोज कर देगा। ठीक उसी तरह अगर उस कैमरे के सामने ब्लैक कलर का बैकग्राउंड आ जाता है तो वो उसे थोड़ा ओवर एक्सपोज कर देगा। ये हमने पिछले एपिसोड में देखा है। सब मिलाकर आपका कैमरा तीन चार सिचुएशंस में कंफ्यूज हो जाता है, जैसे कि उसके सामने कोई ज़्यादा ब्लैक कलर का बैकग्राउंड आ जाए या फिर वाइट कलर का बैकग्राउंड आ जाए, या फिर कैमरे में जो सीधी लाइट हमारे लेंस पर आती है, या फिर हमारे सब्जेक्ट के पीछे से लाइट आती है, तो इन वजह से कैमरा थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है। और इसीलिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि अलग अलग metering modes कौन कौन सी जगह पर हम यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आता है मैट्रिक्स, यानी कि इवैल्यूएटेड metering modes. कैनन में इवैल्यूएटेड बोलते हैं और निकॉन में मैट्रिक्स बोलते हैं। जब हम हाफ बटन को प्रेस करते हैं और हमारा कैमरा मीटर लेने में दो या तीन सेकंड लगाता है, उस वक्त जो भी मीटरिंग वो हमारा कैमरा लेगा वो पूरी फ्रेम को एक्सपोज करने के लिए, पूरी फ्रेम को अच्छे से आपके सामने लाने के लिए पूरी कोशिश करेगा और पूरी फ्रेम में वो अलग अलग जगह से, जैसे कि आ, हमारी फ्रेम है उसमें हंड्रेड पार्ट्स है, तो वो हंड्रेड पार्ट्स को अलग अलग मीटर करके हमें एक एक्सपोजर तैयार करके दे देगा। जैसे कोई डार्क जोन है या लाइट जोन है या फिर कोई कलर्स है या हमारे कैमरे से वो सब्जेक्ट का डिस्टेंस प्लस हमारा जो फोकस पॉइंट है, वो सब मिलाकर एक अच्छे से एक्सपोजर हमें कंप्लीट एक्सपोजर दे देगा। इवैल्यूएटेड मीटरिंग मोड का यही काम है कि पूरी फ्रेम को वो मीटर करके हमें एक अच्छा एक्सपोजर देगा। दूसरा हमारा जो metering modes है वो है सेंटर वेटेड metering modes. अब सेंटर वेटेड में क्या होगा, हमारा जो फ्रेम है, हमारी जो पूरी फ्रेम है उसमें सेंटर में से बीस से पच्चीस परसेंट तक का हिस्सा जो होता है उसे मीटर करके हमें एक एक्सपोजर तैयार करके देगा। बीस से पच्चीस परसेंट के बाहर का जो हिस्सा है उससे उसे कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बीच का हिस्सा ही वो कैलकुलेट करेगा और हमें एक्सपोजर देगा। और तीसरा और आखिरी स्पॉट metering modes. तो ये तो नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि स्पॉट यानी एक डॉट, हमारी फ्रेम में जो सेंटर में डॉट्स है उसे मीटर करके हमें एक मीटरिंग दे देगा, यानी एक एक्सपोजर देगा। ये तीनों metering modes हम कौन कौन सी सिचुएशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला, जो हमें कोई लैंडस्केप शूट करना है जहां पूरी तस्वीर हमें अच्छे से एक्सपोज चाहिए, तो उस जगह पर हम इवैल्यूएटेड metering मोड यूज़ कर सकते हैं। दूसरा है सेंटर वेटेड metering modes. इसमें हम अगर पोर्ट्रेट क्लिक कर रहे हैं या कोई पर्टिकुलर कोई एक सब्जेक्ट है उसे हमें शूट करना है या फिर कोई मूडी तस्वीर लेनी है, तो हम सेंटर वेटेड metering मोड का यूज़ कर सकते हैं। और तीसरा जो है वो spot metering mode. Spot metering mode में हम अगर कोई हमें अगर मैक्रो फोटोग्राफी करनी है या छोटी छोटी चीज़ों का फोटोग्राफ्स लेना है तो हम स्पॉट मीटरिंग का यूज़ करेंगे। जैसे छोटी छोटी चीज़ों का हमें फोटोग्राफ्स लेना है तो स्पॉट मीटरिंग हमारे लिए बेस्ट है और उसमें हमें अच्छी तस्वीरें मिल सकती है। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये पता चल सके कि मीटरिंग मोड कैसे और कहाँ यूज़ करते हैं।